नमस्ते, आज का पाठ है पतंग और इस पतंग कविता को कवि आलोक धनवा जी ने लिखा है। पतंग कविता की व्याख्या से पहले इसका केंद्रीय भाव जान लेते हैं और मैं अल्पना वर्मा आपको इस कविता की व्याख्या प्रस्तुत कर रही हूँ। पाठ्यपुस्तक में ली गई कविता पतंग आलोक धनवा जी के एकमात्र संग्रह का हिस्सा है। यह एक लंबी कविता है जिसके तीसरे भाग को पाठ्यपुस्तक में शामिल किया गया है। पतंग के माध्यम से कवि ने इस कविता में बाल सुलभ इच्छाओं और उमंगों का सुंदर चित्रण किया है। पतंग के समान बाल सुलभ इच्छाओं को वे बता रहे हैं और क्या बताते हैं कि बच्चे किस तरह से इधर उधर भागते हैं, उनकी क्या क्या क्रियाएँ होती हैं। तो उन क्रियाकलापों और प्रकृति में आए परिवर्तन, जो शरद ऋतु जब आ गई है, उससे पहले वर्षा ऋतु थी, तो ये ऋतु परिवर्तन किस प्रकार से हो रही है और इसमें क्या, प्रकृति में क्या परिवर्तन आया है, इसे अभिव्यक्त करने के लिए उन्होंने सुंदर बिंबों का उपयोग किया है। पतंग जो कि बच्चों की उमंगों का रंग बिरंगा सपना है, एक ऐसा सपना जिसे वे ऊंचाइयों तक ले जाना चाहते हैं। जितना ऊँचा वे उन सपनों को उठा सकें उतना उठाना चाहते हैं, उतना उतना ऊँचा उन पतंगों को उड़ाना चाहते हैं। आसमान में उड़ती हुई पतंगें ऊंचाइयों की वे सीमाएँ हैं जहाँ बच्चों का मन जाना चाहता है, जिन सीमाओं तक पहुँचना चाहता है, न केवल उन्हें छूना चाहता है बल्कि उनके पार जाना चाहता है और आगे जाना चाहता है। कविता धीरे धीरे बिंबों की एक ऐसी नई दुनिया में ले जाती है। बिंबों यानी इमेजेस, छाया, जहाँ शरद ऋतु का चमकीला इशारा है, जहाँ तितलियों की रंगीन दुनिया है, दिशाओं के मृदंग बजते हैं, जहाँ छतों के खतरनाक कोने से गिरने का डर है तथा दूसरी ओर इस डर पर जीत पाते हुए बच्चे हैं जो गिर गिर कर संभलते हैं। ऐसा लगता है कि पृथ्वी का हर कोना खुद ब खुद उनके पास आ जाता है और वे हर बार नई नई पतंगों को, यानी अपनी नई नई आकांक्षाओं, इच्छाओं को ऊँचा उड़ाने का हौसला लिए, हिम्मत लिए, फिर फिर भादों के बाद शरद की उजा प्रतीक्षा कर रहे हैं। अर्थात जब भी उनके जीवन में ऐसा कोई वक्त आता है, संघर्षमय स्थिति का सामना करना पड़ता है, तो वे उससे निकलकर आ जाते हैं और दुगने उत्साह के साथ, दुगने साहस के साथ फिर नई परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार हो जाते हैं और अंधेरे के बाद उजाले की प्रतीक्षा में रहते हैं। हैं। तो भादों का महीना जो होता है वह बरसात का महीना होता है और बरसात ऋतु में तेज़ बारिश इस मौसम में होती, इस महीने में होती है। भादों से पहले सावन आता है। तो भादो जब बीत जाता है महीना, उसके बाद शरद ऋतु आती है। और भादों के महीने में चूँकि बहुत अधिक बरसात होती है, अधिकतर बादल ही आकाश में छाए रहते हैं सूरज को छुपाए हुए, तो रोशनी भी हमें कभी-कभी ही दिखाई देती है, रातें भी अंधेरी हो, मालूम होती हैं। तो ऐसे में जब अंधेरा छंट जाता है तो उजाला हो जाता है, प्रकाश दिखाई देने लगता है। कुछ ऐसा ही कवि को महसूस होता है जब भादों का महीना बीतता है। तब वह कहता है, ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि अंधेरी रात बीत गई, अब उजाला हो गया, सुबह हो गई। तो शरद ऋतु जब आ जाती है तो जब उस शरद ऋतु का सवेरा होता है तो कवि को ऐसे प्रतीत होता है जैसे कि आकाश में छाई हुई लालिमा खरगोश की लाल आँखों के जैसे लग रही हो। उसे आकाश पर छाई हुई सुबह की लालिमा, शरद ऋतु की सुबह की लालिमा खरगोश की लाल आँखों के समान दिखाई दे रही है। तो खरगोश की लाल आँखें के समान दिखाई, आँखों के समान दिखाई देना यह बिंब है, दृश्य बिंब। और यहाँ पर उपमा दी गई है, खरगोश की आँखों के समान सुबह की लालिमा। शरद आया, अब शरद का मानवीकरण कर दिया, उसे एक बच्चे के समान, एक नटखट बच्चे के समान यहाँ बता रहे हैं कवि। शरद आया पुलों को पार करते हुए, जो इतने मौसम पिछली शरद और इस शरद के बीच में जो इतने मौसम आए हैं उन सभी को पार करते हुए वह फिर आ गया है। तो इतने पुलों को पार करते हुए तो शरद आया अपनी नई चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए।
चमकीली साइकिल क्या है? जब सुबह होती है उसके बाद थोड़ा और सूरज ऊपर आकाश में आ जाता है, उठ जाता है, तब वह सफ़ेद दिखाई देने लगता है और उसकी जो रोशनी होती है सब और फैल जाती है, चमकीली दिखाई देती है। तो ऐसा लगता है कवि को जैसे कि यह शरद कोई बच्चा है जो अपनी चमकीली साइकिल को तेज चलाते हुए, जो ये सूरज की तेज किरणें फैल रही हैं, तो ऐसा लग रहा है जैसे कि शरद का मौसम जो है वह चमकीली साइकिल को तेज चलाते हुए, घंटी बजाते हुए ज़ोर ज़ोर से ज़ोर ज़ोर से घंटी बजा रहा है ताकि सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर सके। चमकीले इशारों से बुलाते हुए सूरज की चमकीली किरणें सब और फैल रही हैं और उजाला फैल रहा है और इस रोशनी के इशारे से संकेत देकर यह बालक पतंग उड़ाने वाले बच्चों के झुंड को इशारा करके बुला रहा है कि देखो मौसम सुहाना हो गया और पतंग उड़ाने के लिए अब यह उपयुक्त है। और क्या-क्या परिवर्तन हुए अब आगे के पन्ने पर हम देखेंगे। झुंड का अर्थ होता है समूह। तो इसमें जो दृश्य बिंब हैं वे कौन-कौन से हैं? एक तो ये है सबसे तेज बौछारें गईं, ठीक है। फिर खरगोश की आँखों जैसा लाल सवेरा, फिर शरद आया पुलों को पार करते हुए, ये भी देख रहे हैं, उन्हें महसूस हो रहा है। अपनी नई चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए, ये भी दृश्य बिंब है। फिर चमकीले इशारों से बुलाते हुए, ये भी दृश्य बिंब है। फिर उसके बाद घंटी जोर से बजाते हुए, ये है श्रव्य बिंब, ठीक है। और अब आगे हम देखते हैं चमकीले इशारों से बुलाते हुए, यह भी दृश्य बिंब है। आकाश को इतना मुला, मुलायम बनाते हुए यह स्पर्श बिंब है। पतंग ऊपर उठ सके, यह दृश्य बिंब है। तो कवि कह रहे हैं कि बालक शरद चमकीले इशारों से इस समूह को बुलाता है और उसने इन बच्चों की सहूलियत के लिए कि ये पतंग को आसानी से उड़ा सकें, तो बालक शरद ने, यानी जो शरद ऋतु है उसमें आकाश साफ हो जाता है, वर्षा ऋतु के बाद सब कुछ धुला धुला सा लगता है, मौसम बहुत ही सुहावना प्रतीत होता है, हल्की सर्दी शुरू हो जाती है।
तो वे कह रहे हैं कि आकाश मुलायम स्निग्ध प्रतीत होता है और ऐसे आकाश में पतंग खूब ऊँची उड़ सकती है। दुनिया की सबसे हल्की और रंगीन चीज़ उड़ सके तो आकाश को बालक शरद ने मुलायम बना दिया है। दुनिया का सबसे पतला कागज़ उड़ सके, बाँस की सबसे पतली कमानी उड़ सके। बाँस की कमानी, पतली से पतली कमानी हम पतंग का फ्रेम बनाने में यूज़ करते हैं, तो उसी की बात कर रहे हैं। तो जितना हल्का कागज़ होगा, जितनी पतली कमानी होगी, जितना जितनी हल्की पतंग होगी, उतनी ऊँची उड़ सकेगी। तो यहाँ वे कह रहे हैं कि शरद ऋतु में मौसम ऐसा हो जाता है, सारा वातावरण इस तरह से हो जाता है कि बच्चे अगर पतंग उड़ाएँगे तो वह ऊँची से ऊँची उड़ सकेगी। और यहाँ सबसे हल्का और रंगीन, सबसे पतला कागज़ की तरह नाजुक क्या है? बच्चों का मन, जो ऊँचे से ऊँचे उड़ना चाहता है, अपनी रंगीन और हल्की फुल्की कल्पनाओं के सहारे। बच्चों का मन बहुत नाजुक होता है और कल्पनाओं के पंख लगाकर वह ऊँची उड़ान भरना चाहता है। और बालक शरद यह भी चाहता है कि शुरू हो सके सीटियों, किलकारियों और तितलियों की इतनी नाजुक दुनिया। तो जब बच्चे पतंग उड़ाएँगे तो वे आनंद से यहाँ वहाँ भागते हुए, किलकारियाँ मारते हुए दिखाई देंगे, खुशी से सीटियाँ बजाएँगे। किलकारियाँ जो खुशी से बच्चे चीखते हैं उसे किलकारी कहते हैं। और तितलियों की इतनी नाजुक दुनिया फिर से शुरू हो सकेगी, ऐसा बालक शरद चाहता है। तो शरद ऋतु आने के बाद ऐसा वातावरण फिर से तैयार हो जहाँ बच्चों की किलकारियाँ गूंजें और तितलियाँ जो रंग बिरंगी पतंगे हैं तितलियों की भांति, इनकी दुनिया हमें दिखाई दे। तो यहाँ विशेष अर्थ में, सामान्य अर्थ में तितलियाँ पतंग हैं रंग बिरंगे, परंतु विशेष अर्थ में ये बच्चे हैं जो तितलियों की भांति चंचल हैं और इनकी दुनिया नाजुक सी दुनिया है। जन्म से ही वे लाते हैं अपने साथ कपास। तो यहाँ इस पंक्ति का अर्थ अगर हम बाकी पंक्तियों के साथ रखकर देखें तो यह निकलता है कि कवि उन बच्चों का भागना दौड़ना देखकर यह कह रहा है कि इन बच्चों के पाँव में, उनके जो तलवे हैं उनमें कपास बंधी हुई है। ऐसा लगता है कि जन्म से ही वे अपने पाँव के तलवे में रुई बाँध के आए हैं, जो इनको ना तो कठोर सतह का आभास होता है, ये बेसुध होकर भागते दौड़ते रहते हैं। बच्चे एक जगह टिकते नहीं हैं, यहाँ वहाँ दौड़ लगाते ही रहते हैं। तो इसे देखकर वे कहते हैं, ऐसा लगता है कि बच्चे जन्म के साथ ही उनके पाँव में रुई बंधी होती है। रुई कैसी होती है? मुलायम और नरम। तो इसका दूसरा अर्थ भी हम कह सकते हैं कि बच्चों को कपास के साथ उनकी तुलना करते हुए कहा है कि जैसी कपास होती है मुलायम और सफ़ेद, यानी जो उसकी बच्चों की जो भावनाएँ होती हैं वह कपास की भांति ही, रुई की भांति ही स्वच्छ और कोमल होती हैं, पवित्र होती हैं। लेकिन यहाँ जो अर्थ है वह पाँव के तलवे से रुई का बंधा होना होगा, क्योंकि आगे भी कवि ने बच्चों के दौड़ने की ही बात कही है। पृथ्वी घूमती हुई आती है, पृथ्वी का मानवीकरण कर दिया, उनके बेचैन पैरों के पास। तो यहाँ भी पाँव की गतिशीलता का यह बिंब है, बेचैन पैर। तो एक जगह रुकते नहीं हैं बच्चे, अस्थिर रहते हैं, चंचल हैं, टिकते नहीं हैं। जैसे मन बेचैन होता है, यहाँ वहाँ भागता है, तो ये कह रहे हैं कि बच्चों के जो पैर हैं एक जगह टिकते नहीं हैं, भागते रहते हैं। तो ऐसा लगता है जैसे कि पृथ्वी भी घूमकर घूमती हुई उनके आसपास रहती है। जब वे दौड़ते हैं बेसुध, और जब पतंग के पीछे वे बेध्यानी में दौड़ते रहते हैं, उनको ये ध्यान ही नहीं रहता, सुध ही नहीं रहती कि आसपास क्या है, पाँव के नीचे क्या है, कुछ नहीं, भागते रहते हैं। और उनका एक ही लक्ष्य होता है पतंग की ओर निगाहें टिकाए रखना, उस पर अपनी नज़रों को बनाए रखना। तो जब वे दौड़ते हैं बेसुध, जब वे इस तरह से तेज़ी से बेसुध होकर दौड़ते हैं, बेध्यानी में दौड़ते हैं, तब छतों को भी नरम बनाते हुए, छतों को नरम बनाने का अर्थ है, कोमल बनाने का अर्थ है कि जो व्यक्ति देखता है जब ऐसे बच्चे भाग रहे हैं, बेसुध होकर भाग रहे हैं, उनके पाँवों में क्या छत की कठोरता महसूस नहीं हो रही? तब ऐसा लगता है कि ये छतें ही शायद नरम होंगी। या दूसरे अर्थों में वे इस तरह से बेसुध होकर भागते हुए छतों को नरम समझते हैं, मतलब उनके मन में छतों की कठोरता का कोई एहसास ही नहीं है। अगर उनको एहसास होता तो वो इतनी तेज़ी से भागते नहीं।
कि पत्थर पड़े हैं, कंकर पड़े हैं, तो छतों को नरम बनाते हुए यहाँ भी बिंब है। कौन सा? स्पर्श बिंब, छतों को नरम बनाना। दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए, यहाँ भी बिंब है, कौन सा? श्रव्य, बजाते हुए। और जब वे भागते हैं, क्योंकि सारा जो अंश है कविता का यह उनके भागने दौड़ने से है, तो हम कहेंगे जब उनके पाँव की आहट होती है, जो भागते हैं पदचाप, वह इस प्रकार मालूम होती है जैसे कि सभी दिशाओं में जहाँ जहाँ भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, वहाँ मृदंग बज रहा हो। मृदंग ढोलक के जैसे दिखने वाला एक वाद्य यंत्र होता है जिस पर आप थाप देते हो, बीट करते हो जब उसे, तब स्वर सुनाई देते हैं। तो कहते हैं मृदंग की तरह सभी दिशाओं से स्वर आ रहे हैं। जब ये बच्चे भागते हैं तो दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए प्रतीत होता है। उनके जो पाँव हैं, पदचाप हैं, वे इस प्रकार सुनाई देते हैं जैसे कि वे सभी और जहाँ भी वे भाग रहे हैं उन दिशाओं को वे मृदंग की तरह बजा रहे हैं। जब वे पेंग भरते हुए चले आते हैं, उनका दौड़ना, और कवि को कैसा लगता है कि बच्चे जब भागते हैं, दौड़ते हैं, तो यहाँ उपमा अलंकार है कि उनका दौड़, बच्चों का दौड़ना झूला झूलने के समान है। जैसे हम झूला झूलते हैं, जब ऊँचा जाना चाहते हैं तो जोर लगा के ऊपर की ओर अपने आप को धकेलते हैं, ऊपर की ओर अपने आप को ले जाते हैं, उसे हम पेंग भरना कहते हैं। तो झूला झूलते हुए नजर आते हैं बच्चे जब भागते हैं इतनी तेजी से। डाल की तरह लचीले वेग से अक्सर आप किसी पेड़ की डाल को खींचें खींचें और उसे छोड़ दें तो वह तेजी के साथ वापस अपनी पहले वाली स्थिति में चली जाती है। एक डाली, उसकी लचक, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी, लचीलापन उसे ऐसा करने में सहायक होता है। जब वे छतों के किनारों तक आकर, ऐसे किनारे जो खतरनाक हैं, जहाँ से गिरकर वे चोट खा सकते हैं, तो ऐसी जगह जब वे भागते दौड़ते पहुँच जाते हैं, तब उनके शरीर का लचीलापन जो किसी डाल की तरह उनको वापस सुरक्षित स्थिति में पहुँचा देता है। वे पतंग खींचते, उसकी डोरी खींचते खींचते या भागते हुए इस स्थिति में आ जाते हैं कि वे अब गिर सकते हैं, तो वे अपने शरीर को फिर से ऐसा कर लेते हैं कि वे सुरक्षित स्थिति में आ जाएँ। तो वह लचीलापन किसी डाल की तरह है।
और फिर आगे कहते हैं, उस समय गिरने से बचाता है उन्हें सिर्फ उनके ही रोमांचित शरीर का संगीत। तो जो उनका शरीर हिलता डुलता है, जब कभी आप बहुत खुश होकर कोई काम करते हैं तो उस काम की लय पर आपका शरीर भी झूमता है और यही है रोमांचित शरीर का संगीत। रोमांचित जो खुशी से आप जब रोमांच से भर जाते हैं, रोमांच, थ्रिल, तो उस समय आपका शरीर भी उसी तरह से हिलता डुलता है। तो वे कह रहे हैं, तो जो व्यक्त बच्चे हैं उनके रोमांचित, उनके मन के अंदर जो खुशी उन्हें मिलती है पतंग उड़ाते समय, तो उनके शरीर का जो संगीत है, उनके शरीर की जो ये लय है पतंग उड़ाने के साथ, वह उन्हें बचाती है, उन्हें गिरने से बचाती है। जब भी वे ऐसे खतरनाक किनारों पर पहुँच जाते हैं तब उन्हें उनका शरीर, उनके शरीर का लचीलापन बचाता है और उनके शरीर का, रोमांचित शरीर का यह संगीत। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयाँ, अब धड़कती ऊंचाइयाँ, यहाँ पर विशेषण विपर्यय अलंकार है। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयाँ उन्हें थाम लेती हैं महज एक धागे के सहारे। तो इस कविता में आप देखेंगे कि खड़ी बोली का प्रयोग किया है और साथ ही साथ उर्दू के शब्द भी, आपको कई शब्द भी देखने को मिलेंगे, जैसे महज, बेचैन, ठीक है। तो यहाँ कह रहे हैं एक धागे के सहारे उड़ती हुई पतंग ऐसी ऊंचाइयों से ऊंचाइयों पर उड़ रही है जो धड़कन बढ़ा देने वाली हैं। तो धड़कन बढ़ा देने वाली ऊंचाइयों पर उड़ती हुई पतंग महज एक धागे के सहारे उन्हें थाम लेती है। जब ऐसा कुछ होता दिखाई देता है कि बच्चे अचानक उस खतरनाक कोने पर पहुँच गए हैं और वे गिरते गिरते अपने आप को बचा रहे हैं, तो कई चीज़ें कवि को लगती हैं। एक तरफ उन्हें ऐसा लगता है उनके शरीर का लचीलापन जो किसी डाल की तरह उनको लचीले वेग से पुनः सुरक्षित स्थिति में पहुँचा रहा है। दूसरा उन्हें लगता है कि शायद जो आनंद उनके शरीर को मिल रहा है और इस पतंग उड़ाने के लय पर उनका संगीत झूम रहा है, यह लय उनको बचा रही है। और तीसरा उन्हें लगता है कि शायद ये जो पतंग ऊँची उड़ रही हैं, इतनी ऊँची उड़ रही हैं, जो धड़कन बढ़ा देने वाली ऊंचाइयाँ हैं, वहाँ उड़ रही हैं, लेकिन एक धागे के सहारे ये इन बच्चों को गिरते हुए थाम लेती हैं, क्योंकि ये डोर इनके हाथों में है ना, उड़ा, जिसको ये उड़ा रहे हैं। तो देखने वाले को ऐसा प्रतीत होता है। और फिर कवि को क्या लगता है, जब ये बच्चे पतंग उड़ा रहे होते हैं तब उन्हें ऐसा लगता है कि पतंगों के साथ साथ ये भी उड़ रहे हैं अपने रंध्रों के सहारे। रंध्र का अर्थ होता है छेद या फिर रोएं। तो हो सकता है यहाँ पर कवि ये कहना चाह रहे हैं कि जैसे पतंगें उड़ रही हैं, ऐसे ही ये बच्चे भी अपनी कल्पना के सहारे ऊँचे आकाश में उड़ रहे हैं। तो यहाँ धड़कती ऊंचाइयाँ, यहाँ पर भी दृश्य बिंब है। अब आगे देखते हैं, अब आगे देखते हैं बच्चों का एक नया रूप इस अंश में आप देख सकते हो कि अगर वे कभी गिरते हैं छतों के खतरनाक किनारों से, खतरनाक भी उर्दू का शब्द है, और बच जाते हैं तब तो क्या करते हैं, तब निडर होकर सुनहले सूरज के सामने आते हैं और पृथ्वी और भी तेज घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास। तो यहाँ आप देखें कि सुनहले सूरज में स स की आवृत्ति है तो वर्ण की आवृत्ति है, अनुप्रास अलंकार हो गया। पृथ्वी आती है, तेज घूमती हुई आती है, यहाँ मानवीकरण अलंकार हो गया। फिर गिरकर बच जाते हैं, यहाँ विरोधाभास अलंकार है। और बेचैन पैरों को मैंने जैसे पहले बताया कि यहाँ जो है पैरों की गतिशीलता का बिंब है जो बेचैन पैरों के माध्यम से व्यक्त किया गया है। और इस पूरी कविता में साहित्यिक खड़ी बोली है और हिंदी के शब्दों के साथ साथ प्रचलित उर्दू भाषा भाषा के जो शब्द हैं उनका भी प्रयोग किया गया है। अब यहाँ इस अंश में वे बता रहे हैं कि जब बच्चे छतों के, तो इस अंश में कवि कहते हैं पतंग उड़ाते हुए जब ये बच्चे छतों के खतरनाक किनारों से गिरते हैं, गिरने के बाद बच जाते हैं। ओके, तो क्या होता है, उनकी निर्भीकता, उनका आत्मविश्वास और अधिक बढ़ जाता है और वो दुगने साहस के साथ, निडरता के साथ, बिना डरे उनके मन से डर जो है वो ख़त्म हो जाता है।
कि हम गिर गए और बच गए, तो वे निडर हो जाते हैं और दुगने जोश के साथ, उत्साह के साथ फिर से छत पर आते हैं और सूरज चमक रहा है आकाश में, तो मतलब दोपहर का समय, और फिर आते हैं और पतंग उड़ाते हैं। और ऐसे में लगता है कि जैसे ये दौड़ते भागते बच्चे नहीं बल्कि इनके चारों ओर पृथ्वी तेजी से घूम रही है, पहले से भी अधिक तेजी से, क्योंकि अब ये बच्चे निडर हैं, निर्भीक हैं, इनका आत्मविश्वास बढ़ गया है, इनमें साहस बढ़ गया है। तो वे कह रहे हैं कि इन बेचैन पैरों के पास, यानी ये जो पैर हैं और अधिक गतिशील हो गए हैं, दुगने जोश से वे पतंग उड़ा रहे हैं, तब ऐसा लगता है कि पृथ्वी और भी तेज घूम रही है। तो यह थी कविता पतंग। आशा है आपको यह कविता अच्छे से समझ में आ गई होगी। धन्यवाद। तो यह थी कविता पतंग। आशा है आपको यह कविता अच्छे से समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।